Hello everyone, welcome to my YouTube channel. In this video we do value based question 2 of chapter number 4 ratio proportion and unitary method of class 6. इसका सेकंड क्वेश्चन है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन करवाया था, ठीक है। ये काफ़ी लंबी सी स्टेटमेंट है तो हम इसको ध्यान से समझेंगे पहले, ठीक है। तो इसमें देखें क्या है, महक, अ, महक, हरप्रीत एंड राज, ठीक है, तीन पर्सन है। Mahak, Harpreet and Raj planted trees in their school. ये जो तीन बच्चे हैं इन्होंने अपने स्कूल में क्या है, ट्रीज प्लांट किए हैं and his neighbourhood during the Van Mahotsav celebration, ठीक, ठीक है। उन्होंने जो उनका स्कूल है वहाँ पर और उनका जो नेबरहुड है वहाँ पर उन्होंने ट्रीज प्लांट किए हैं। और कौन ये क्या चीज़ है, कौन सी सेलिब्रेशन है ये, वन महोत्सव सेलिब्रेशन, ठीक है। आपके वहाँ पर भी होता होगा, आप जहाँ पर भी पढ़ रहे हैं, ठीक है, वहाँ पर ट्रीज प्लांट करते हैं, आपके प्रिंसिपल मैम करते होंगे, आपसे भी कभी करवाया होगा। They were really very happy and excited to be a part of the, of the celebration. अब आप देखें, अ, जब हमें पढ़ाई के साथ किसी एक्स्ट्रा एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने को मिलता है तो हमें कितनी यहाँ वहाँ पे खुशी मिलती है, हम कितने हैप्पी होते हैं। तो उन बच्चों को क्या है, वो बहुत हैप्पी हैं एंड एक्साइटेड भी, एक्साइटेड भी हैं क्योंकि उन्हें एक अलग काम करने को मिला है कि वो ट्री प्लांट कर रहे हैं। To be a part of the celebration they were really very happy excited to be a, ये मेरे से शायद ये लाइन दो बार लिख दी है मैंने यहाँ पर, हाँ यहाँ से मैंने ये लाइन दो बार लिख दी है, ठीक है, मैं इसको कट कर देती हूँ। They were really, uh, they were really very happy and excited to be a part of the celebration. Mahak planted 18 trees, Harpreet planted 24 trees and Raj planted 32 trees, ठीक है। उनके बारे में अलग-अलग बताया है कि महक ने 18 ट्रीज प्लांट किए हैं, हरप्रीत ने 24 एंड राज जो है उन्होंने 32 ट्रीज प्लांट किए हैं, ठीक है। अब हमें बताना क्या है, what is the ratio of trees planted by Mahak to those planted by Harpreet. तो मैं पहले यहाँ से जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, यहाँ से एक तो मेरे लिए ये इम्पोर्टेंट है, महक प्लांटेड 18 ट्रीज, ये इम्पोर्टेंट है, Harpreet planted 24 trees and Raj planted 32 trees, ठीक है। तो इसमें से देख के मैं यहाँ इसकी हेल्प लेके मैं यहाँ नीचे लिख देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ महक, महक ने कितने प्लांट किए हैं, महक प्लांटेड, यहाँ से मैं लिख देती हूँ 18 ट्रीज, ठीक है। उसके बाद है हरप्रीत प्लांटेड हरप्रीत ने कितने प्लांट किए हैं? Twenty four trees. And Raj planted thirty two trees. ठीक है, ये हमने इम्पोर्टेंट जो भी चीज़ें थी हमने वहाँ से लिख लिया है। अब ए पार्ट जो इसका है उसमें क्या पूछा गया है हमसे, what is the ratio of trees planted by Mahak to those planted by Harpreet. हमें बताना है कि महक ने जितने, महक ने जितने ट्रीज प्लांट किए हैं, what is the ratio of trees planted by Mahak. तो महक का नेम पहले आया तो हम पहले लिखेंगे Mahak to those planted by Harpreet. तो यहाँ पर रेशो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, हरप्रीत। ठीक है, ये लिखना पड़ेगा कि महक और हरप्रीत ने जितने प्लांट किए हैं उनकी रेशो। ठीक है, अब महक ने कितने प्लांट किए हैं, एटीन रेशो, हरप्रीत ने कितने प्लांट किए हैं, ट्वेंटी फोर। तो क्या यही हमारा आंसर हो जाएगा? नहीं, हमें पता है, हमें जो भी हमारी रेशो होती है हम उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखते हैं, मीन्स डिवाइड कर लेते हैं, इसको कैंसिल करेंगे। अब आप देखें ये दोनों थ्री की टेबल में आते हैं, टू से करना चाहें टू से कर लो, टू नाइन आर एटीन। अब इसको टू से कैंसिल करोगे, टू की टेबल में टू कहाँ पर आता है, वन पर, टू की टेबल में फोर कहाँ पर आता है, टू पर। अब ये दोनों थ्री की टेबल में आते हैं, three three are nine, three four are twelve, तो रेशो बन जाएगी three ratio four. A part का आंसर आया three ratio four. B part, B part में हमसे पूछा गया है how many more trees should Raj plant so that the ratio of trees planted by Mahak to that Raj becomes one by one ratio two. Next part देखिए क्या है। अब यहाँ इन्होंने हमसे पूछा है how many more trees should Raj plant, कि राज कितने ज़्यादा, अभी राज ने कितने प्लांट किए हैं थर्टी टू, लेकिन वो पूछ रहे हैं कि वो थर्टी टू से कितने ज़्यादा, how many more tree should Raj plant so that the ratio of the tree planted by Mahak to that of Raj. Means वो आपके बार क्या क्या पूछ रहा है, महक रेशो राज, ठीक है, ये पूछा गया है। अब इनकी रेशो क्या कहता है, वो पूछ रहा है कि राज को कितने और ट्रीज प्लांट करने चाहिए ताकि जो महक और राज के जो ट्रीज हैं उनकी रेशो कितनी आ जाए, वन रेशो टू। ठीक है, अब आप पहले तो यहाँ देखो महक के तो जितने प्लांट कर रही है महक तो उतने ही आएँगे। मीन्स महक ने कितने प्लांट किए हैं, महक ने प्लांट किए थे एटीन रेशो। अब राज, राज ने वैसे तो प्लांट किए हैं थर्टी टू, लेकिन वो कह रहा है कि थर्टी टू से कितने ज़्यादा प्लांट करें। अभी मुझे नहीं पता है कि वो कितने उससे ज़्यादा प्लांट करें। मीन्स मैं यहाँ अभी कुछ नहीं लिख रही हूँ, मैं राज को राज, राज के ट्रीज मैं ऐसे के ऐसे ही लिख रही हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे कुछ आंसर लिखना है, एक्स वाई जेड कुछ तो मीन्स कुछ ना कुछ आएँगे, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स कुछ तो आएँगे। मीन्स यहाँ थर्टी टू है ना, मीन्स इससे ज़्यादा आएँगे, मे बी थर्टी थ्री आ जाए, थर्टी फोर, कुछ ना कुछ यहाँ लिखा जाएगा, लेकिन मुझे नहीं पता है अभी क्या लिखेंगे, तो मैं राज ही लिखती हूँ वन रेशो टू।
अब यहाँ से लिखो एटीन, Ratio का मतलब होता है बाय, is equal to यहाँ से आता है वन बाय टू, ठीक है। अब आप देखें अगर ऐसे इधर भी कोई बाय का नंबर हो, इधर भी बाय में हो, तो उनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से राज को और वन को मल्टीप्लाई करो, मीन्स राज और मल्टीप्लाई बाय वन लिखा जाएगा। अब किसी भी चीज़ को वन से मल्टीप्लाई करो वो वही आता है, मीन्स राज आ जाएगा। और यहाँ से eighteen multiply two, eighteen multiply two करेंगे कितना आएगा, थर्टी सिक्स। मीन्स राज को कितने ट्रीज प्लांट करने चाहिए, थर्टी सिक्स। लेकिन एक्चुअल में उसने प्लांट कितने किए हैं, थर्टी टू ट्रीज। तो कितने ज़्यादा वो वहाँ पर उस प्लांट कर रहा है। अब आप यहाँ लिखोगे <clears throat> राज, मीन्स ये जो थर्टी सिक्स आया ना, उसको total thirty six trees plant करने चाहिए, तभी तो महक और राज, क्योंकि महक कितने कर रही है एटीन, और राज के मुझे पता चला कितना आया थर्टी सिक्स, इनको कैंसिल करो, एटीन वन ज़ार एटीन, एटीन टू ज़ार थर्टी सिक्स। देखो बन गई है ना ratio one ratio two. Means उसे कितने प्लांट करने चाहिए, थर्टी सिक्स, और एक्चुअल में उसने किए कितने हैं थर्टी टू, तो कितने एक्स्ट्रा आ जाएंगे, ठीक है। राज शुड प्लांट कितने, ये थर्टी सिक्स में से आप ये जो उसने पहले किए हैं मीन्स थर्टी टू, इनको माइनस कर दो, थर्टी सिक्स में से थर्टी टू माइनस करोगे फोर, ठीक है। Raj should plant four more trees, ठीक है, उसे चार ज़्यादा, चार और ट्रीज उसे प्लांट करनी चाहिए, ठीक है। सी प्लांट है, सॉरी सी पार्ट है, how do you celebrate Van Mahotsav in your school, why should we take care of our environment, ठीक है। हम इसका यहाँ पर आंसर बताना है, how do you celebrate Van Mahotsav in your tree. तो वो आपसे पूछा गया है कि आप अप-, अभी अपने स्कूल में कैसे सेलिब्रेट करते हो। देखो अब ये तो आपके स्कूल के ऊपर डिपेंड है आप कैसे करते हो। तो वन महोत्सव को तो देखो सेलिब्रेट ऐसे ही किया जा सकता है कि अगर देखो या तो कोई अगर कोई किसी ट्री को कट कर रहा है तो हम उसे रोकेंगे कि नहीं आप ट्रीज़ को कट मत करें, ठीक है। अगर ठीक है, हम उसे रोकेंगे कि देखो ट्री हमें क्या है, उससे हमें शेडो मिलती है, छाया, क्योंकि देखो जब धूप होती है तो हमें ये लगता है कि हमें ट्री के नीचे जाके खड़ा होना चाहिए, ठीक है, तो हम उन्हें रोकेंगे। Why should we take care of our environment, क्योंकि आपको पता है देखो जितने ट्रीज ज़्यादा होंगे तो हमारा एनवायरनमेंट क्या होगा, सेफ होगा, ठीक है। तो इसमें हमसे पूछा गया how do you celebrate Van Mahotsav in your school. तो वन में, तो ये वन महोत्सव आपको सेलिब्रेट करना है तो आप उसके लिए क्या करेंगे, आप ट्रीज प्लांट करेंगे ना, तभी तो आप उसको सेलिब्रेट कर पाएंगे। तो आप लिखेंगे by planting Sorry, by planting more trees. ठीक है, मोर ट्रीज जब हम प्लांट करेंगे उससे हमारा एनवायरनमेंट भी सेफ हो जाएगा, और क्योंकि हमें वन महोत्सव को सेलिब्रेट करना है तो वो ट्रीज हम जब प्लांट करेंगे तभी तो उसको सेलिब्रेट कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ये जो सेकंड क्वेश्चन है ये आपका यहाँ पर इस वीडियो में मैं यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन करवा करवाया है मैंने आपको। इसे इसके बाद जो ब्रेन टीजर है और होट्स वाला क्वेश्चन है वो आपको नेक्स्ट वीडियोस में मिलेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें क्योंकि उससे आपको सारी वीडियोस एक साथ मिल जाएंगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है, आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। Thank you so much.